आप देख रहे हैं number 1 digital news channel TD news, सच्ची और बड़ी खबर।
Shah Rukh Khan को एयरपोर्ट पर नहीं रोका गया था, कस्टम अधिकारी ने किया बड़ा खुलासा। नमस्कार, मैं हूं परितोष और आप TD news पर इंटरटेनमेंट देख रहे हैं। शाहरुख खान, उनकी मैनेजर पूजा ददलानी और उनके bodyguard Ravi Singh Sharjah book fair में भाग लेने के बाद शनिवार तड़के संयुक्त अरब अमीरात से मुंबई लौटे। इसके बाद खबर आई कि शाहरुख खान को उनकी टीम के साथ कस्टम अधिकारियों ने रोक दिया था। मीडिया रिपोर्ट्स ने बताया कि उन्हें हवाई अड्डे पर 6.83 लाख रुपए का कस्टम ड्यूटी का भुगतान करने के लिए कहा गया था, क्योंकि उनकी टीम लगभग 18 लाख रुपए की महंगी गाड़ियां ले जा रही थी जो उन्हें यूएई से खरीदी थी। इस खबर की सच्चाई सामने आई है। दरअसल इसमें क्या सच्चाई है, हम आपको इसके बारे में बताते हैं। कस्टम के एक वरिष्ठ अधिकारी ने खुलासा किया है कि स्टार और उनकी टीम को फाइन नहीं किया गया था और केवल बेसिक औपचारिकताएं पूरी की गई थी। अधिकारी ने ई टाइम्स को बताया कि शाहरुख खान और उनकी टीम को उनके साथ लाए जा रहे सामानों के लिए ड्यूटी का भुगतान करने के लिए कहा गया था। जैसा कि मीडिया द्वारा बताया जा रहा है, कोई जुर्माना देने के लिए नहीं कहा गया था। इस केस में सोशल मीडिया पर भी जो कुछ भी कहा जा रहा है वह एक है, वो सब कुछ झूठ है। यह बताते हुए कि शाहरुख खान के भरोसेमंद बॉडीगार्ड रवि सिंह को प्राइवेट जीए टर्मिनल से T2 terminal तक क्यों ले जाया गया, अधिकारी ने कहा, जब भी ड्यूटी या किसी अन्य शुल्क के भुगतान का मामला होता है तो जीए टर्मिनल से यात्रियों को T2 तक ले जाया जाता है, क्योंकि यह वह जगह है जहां ऐसे मामलों में यात्रियों के लिए सुविधाएं हैं। अधिकारी ने यह भी स्पष्ट किया कि शाहरुख खान की टीम केवल एक एप्पल घड़ी और घड़ी वाइंडर केस, लग्जरी घड़ियों के लिए उपयोग किए जाने वाले स्पेशल केस ले जा रही थी, न कि महंगी गाड़ियां जैसा कि शुरू में बताया गया था। शाहरुख खान को शारजाह में मिले गिफ्ट की कीमत 17.83 लाख रुपए आंकी गई थी। तो तमाम अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहें और देखते रहें TD news. नमस्कार।